लाइफ में अगर आपके पास कवे भी चॉइस ना हो, आपको फ्रीडम न मिले, तो उस फ्रीडम को पाने के लिए किस हद तक आप जा सकते हो, या सही क्या गलत, इसमें क्या डिफरेंस होगा, इसी एक ठीम को लेकर आज के हमारी मुवी इंसिकरेट ही आती है, इना किस देरी के एक्समेशन स्टार्ट करते है, मुवी स्टार्ट होने पर हम देखते हैं, यह फादर अपनी छोटी बेटी को अपनी सिस्टर के बास छोड़ जाते है, उसकी वाइफ की डेथ हो चुकी थी, और वो खुद अकेले अपनी बेटी को समाल नहीं सकता था, सिस पुदी लड़की थी, इसका नाम था तेरेस, मैडम को एक बेटा है, इसका नाम एक कमील, कमील हमेशा बिमार रहता है, इनके पास एक्सरा रूम नहीं था, तो मैडम तेरेस और कमील को एक ही रूम में सुलाती है, तेरेस ने अपने फादर को बहुत मिस्ट किया, वो आ जाएंगे, पर वो आये ही नहीं, बच्पन से लेकर बड़े होने तक, टेरेस को कमील का खयाल रखना पड़ा, उसके फादर का भी वापस नहीं आये, मैडम कहा करती थी, मेरे ब्रदर ने कभी भी कोई भी प्रॉमिस कम्प्लीट नहीं किया, वो तुमें लेने के लिए भी नहीं आएगा, टेरेस बड़ी हो चुकी थी, तो अपनी बोड़ी उसने डिस्कावर किये, फिल्ड पर जो वरकर काम करता था, उसे देखकर वो अपने आपको प्लीज करती थी, एक दिन जब वो घर पर आये, तो कमील बाहर था, कमील की तवियत खराब होती है, तो मैडम टेरेस को न्यूज देती है, तुम्हारे फादर की टेथ हो चुकी है, टेरेस के फादर ने कुछ पैसे छोड़े थे, इससे अपनी फाइनाशल सिच्वेशन जारा ठीक करेंगे, इसके बाद हम देखते हैं, कुछ दीन गुजर चुके है, आज कमील बहुत ही खुश मैडम का अब एक सपना था, कि उसका एक छोटा सा शौप हो, पैरिस में एक शौप फो खोलने वाले है, मैडम ने का, जाने से पहले हम शादी कर लेंगे, टेरेस कहती कि किसके शादी, मैडम ने कहा कि तुम्हारी और कमील की, टेरेस इस पर कुछ भी नहीं बोलती, मैडम उसके पास भी और कोई आप्शन नहीं था, उसके कमील से शादी करनी पड़ी, इसके बाद इडारेक्ली पैरिस आ चुके है, इनके पास जादा पैसे नहीं थे, तो डाक रूम्स वगरा इन्हें लेने पड़ते है, कमील कोई अच्छा नहीं लगा, पर फिर भी उसके पास चला जाता है, वहाब और उसे बहुत अच्छा लगता है, आज राट टेरेस कमील के साथ इंटिमेट होना चाहती थी, पर कमील कोई भी इंट्रेस नहीं दिखाता, नेक सिन्वम देखते हैं हर चूस्टे को, मैरम के हैं गैधरिंग होती है, सिटी को कुछ ऑफिशल, उसके गेम्स खेलने के लिए आया करते हैं, आज यहाँ कमील अपने एक फ्रेंड को ले करा, इसका नाम था लॉरेंट, लॉरेंट कमील का बजपन का फ्रेंड है, उसका ओफिस में काम करता है, मैडम भी लॉरेंट को देखकर बहुत ही खुश थी, यह कितना बड़ा हो चुका है मैडम के सफ्रेंड में एक पुलिस ओफिसर भी था, वो डेट बोडिस के बार में बात कर रहा था, लॉरेंट एक आर्टिस्ट है, तो गहता है कि मैंने डेट बोडिस के भी पेंटिंग बनाई है, वो इससे पूछते हैं तुमने ऐसा क्यों किया, लॉरेंट ने कहा कि मैं न्यूड मोडेल्स की पेंटिंग बनाया करता था, टेरेंट से बात सुनकर इंटरस्टेड हो गई, वो खहता है एक बार मेरे फादर ने मुझे पकड़ लिया, उन्हें शौक लगा और सीडी से नीचे गिर गए थे, इसके बाद वो कभी भी घर में पेंटिंग नहीं बना तो मेरी तुम पेंटिंग बनाओ, यह जब पेंटिंग बना रहे थे, तभी टेरेंज भी इनके साथ थी, कमिल न्यूड पेंटिंग के बारे में लॉरेंट से बूचता है, कमिल ने भी न्यूड पेंटिंग करने का ट्राय किया था, पर वो नर्वस हो जाता था, कहता है कि उसने कुछ कहा नहीं, लॉरेंट ने का, यह फिर से मुझे चाहती थी, यह सब बाते सुनकर टेरेस अनकमफटेबल होके, कमिल की पेंटिंग होने के बाद सब लोग इसे देखते है, मैडम को यह पेंटिंग बहुत ही अजीब लगी, लाइफलेस लगी, पर फिर भी यह पेंटिंग अच्छी थी, सब लॉरेंट से इंप्रेस हो गए, कमिल को कुछ काम था, तो अब रूम में लॉरेंट और टेरेस से दोनों अकेली थे, इन दोनों में पूरे वक्त एक केमेस्टी थी, लॉरेंट ने टेरेस से कहा कि अपने कपड़े उतारो, टेरेस डर रही थी, तो लॉरेंट कहता है, हमारे बास बहुत ही कम टाइम है, जल्दी से इंटिमेट हो जाते है, इसके बाद इनका मिलने का सिल्चिला स्टार्ट हो गया, एक दिन जुजडे पर कमिल ने फिर से लॉरेंट को अपने घर पर बुलाया, रात में जाने से पहले, लॉरे टेरेस से मिला था, तो बहुत ही डरी हुई थी, उसमें इतना confidence आया कैसे, रात में जब गेम खेल रहे थे, तो टेरेस की moves अच्छी थी, टेबल पर का एक आदमी कहता है, जो लोग शान्द होते है, कम बोलते है, उनी से हमें डर कर रहना चाहिए, पता नहीं कि उनके mind में क क्या चल रहा है, मैडम जब नीचे स्टोर समाल दी थी, तो हमेशा टेरेस बहाना बनाती थी, उसका सर दुकरा है, वो जो बेडरू में आती, तो लॉरेन आल्रेडी वहा होता, ये intimate हो जाते है, ये इसी तरीके से अपना affair continue करते है, टेरेस लॉरेन से कहती है, तुमने पूछता है कि क्या कर रही हो, टेरेस कहती है कि मैं रिवर का आवाज सुनने की कोशिश कर रही हो, बचपन से उसके फादर वापस आएंगे, इसलिए सी का आवाज वो सुनती रहती थी, आज भी जब वो रिवर का आवाज सुन रही है, तो अपना freedom वो जाती है, एक दिन टेरेस एक साथ थे, टेरेस उससे कहती है, फरस टाइम में जब तुमसे मिली थी, तो मैंने तुम्हें hate किया था, लॉरेन पूछता है, क्या तुम अब भी मुझसे hate करते हो, टेरेस ने कहा कि हाँ, क्योंकि मुझे पता है, कि तुम मुझे छोड़ कर चले जाओगे, लॉर प्रेंट कहता है, सिर्फ तुम उससे प्यार करो, सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, रात में फिर टेरेस कमिल के साथ इंटिमेट हुआ, टेरेस इससे satisfied नहीं थी, और भी कुछ दिन चले के, पर कमिल को अभी भी लगता है, कि टेरेस उससे दूर जा रही है, उसने decide किया, अ टेरेस और लॉरेंड मिले, तो टेरेस उससे सब कुछ बताती है, इन दोनों ने मिलकर प्लान बनाया, कमिल को मार डालेंगे, लॉरेंड कहता है कि एक एक सिड़न की तरह लगेगा, कोई भी वरी मत करो, टेरेस जा रही थी, तो उससे बुछता है, क्या तू मेरी हो, टेरे पर लेट कर सो जाता है। लॉरेन भी इनके पास बेठा। यही पार्ग में वो टेरेस को टच करने लग गया। अजानक से इनके जान बैजान के लोग यह आ गया। पर उन्होंने कुछ भी देखा नहीं था। उन्हें भी बोटिंग करनी थी तो आगी चले गए। थोड़ी किनारे तक लेकर आया था। इन्होंने प्रिटेंड किया, इनकी बोट डूप गई। इसमें कमिल की डेथ हो गई। यह दोनों मिलकर रोने का प्रिटेंड करते हैं। इनके पहचान के सब लोग आसपास ही थे, तो उन्हें घर लेकर आये। राद बार सब लोग कमिल की बो हो जाते है, मैडम बहुत ही जादा दुख में थी, वो टेरे से कहती है, ऐसा होना नहीं चाहिए था, तुमने हमेशा उसका ख्याल रखा है, तुम इसे मरने कैसे दे सकती थी, उसकी डेथ हो गई और तुम बज़ गई, यह कैसे पॉसिबल है, मैडम की एक फ्रेंड उसे सम लगता है, वहाँ सब लोग उसे समझाने की कोशिश करते हैं, यह इस बात को उसे जाने देना चाहिए, इसके पीछे कोई भी रीजन नहीं होता, मैडम ज़रा गुसा होके, तो सब लोग यहां से चले जाते हैं, लॉरेन ने मैडम को सहरा दिया, कहा, यू लोग आपके लि है, एक्शुली किसी भी आदमी को मारने के बाद, उसकी गिल्ट बहुत ही जाधा होती है, बहुत सारे किलर्स का एकस्परियंस है, किसी की जान लेने के बाद, वो डिस्टब हो एचुके थे, अब यही चीज टैरेस एक्सपरियंस कर रही है, हर बार उसे कमिल की याद ाती रहती है वो आज कल खुश नहीं रह सकती है एक दिन लॉरेन टेरेस से मिलने के लिए उसके साथ इंटिमेट होना चाता था टेरेस कहती है कि अब भी मुझे कमिल के डरावने सपने आ रहे है यही चीज लॉरेन भी अपने खुद के लिए एक्सप्रियेंस करता है वो भी मैडम के ही नाम पर है यह सुनकर लॉरेन के एक्सप्रेशन चेंज हो गए थे टेरेस को शक जाता है यह शायद लॉरेन उसके पैसों के लिए उसके साथ है लॉरेन टेरेस से कहता है इस सब लोग के सामने तुम ना टक करो यह टेरेस के तुम्हें बहुत याद आती है मैड stranger के साथ शादी करने से अच्छा वो Camille के friend से ही शादी करे ये सारी इस बात को मान गए Terrace और Loren ये अलग रूम में थे Terrace कहती है तुम किसी और के साथ थे, मैं उसका send तुम पर smell कर सकती हूँ, Lauren कहता है कि एक थी, पर मैंने उसके साथ ब्रेक अप कर लिया है मैं नीन में ही तुम्हारा ही नाम लेता रहता हूँ सब लोग इनके पास आए और कहा यह तुम दोनों को शादी करनी चाहिए यह दोनों भी मान जाते है इन दोनों की शादी के बाद मैडम ने अपनी विल चेंज की है मैडम की डेत के बाद उसके सारे पेसे टेरेस और लॉरेंट को मिलेंगे वेडिंग नाइट पर लॉरेंट कहता है कि आज वही रात है जिसका हम बहुत दिनों से वेट कर रहे थे टेरेस लॉरेंट से बूछती है कमील की डेत कैसी हुई थी क्या उसने स्ट्रगल किया था लॉरेंट कहता है कि तुम भी वहा थी क्या तुमने देखा नहीं टेरेस ने कहा मैंने मेरी आग बन कर ली थी लॉरेंट कहता है मैंने शान्दी से उसे पानी में डाल दिया था टेरेस उस पर चीड गई कहती है कमिल ने बहुत स्ट्रगल किया था तुम्हें उसे नहीं मारना चाहिए था लॉरेन कहता है तुम भी तु वही जाती थी कमिल को मारने के बाद इन दोनों की लाइफ हेल बन चुकी है इसके बाद कुछ टाइम गुजर गया टेरेस लॉरेन और मैडम एक दिन पाक में हुए थे मैडम कभी भी शौक से उबरी नहीं आज कल वह बहुत सारी स्टोरी बताती है अब भी बताना स्टार्ट करती है तो लॉरेन इसे पक चुका था इस बार स्टोरी बताते हुए मैडम को कमिल दिखा इस शौक की वज़े से उसे अटाक आया इसके बाद वह दोनों की सिगनेचर लगेगी यानि कि टेरिस मैडम को बचा लेती है इनकी मैरेज में भी प्रॉल्म चल रहे थे लॉरेन को टेरिस का बनाय हुआ खाना अच्छा नहीं लगता आज कल लॉरेन भी हमेशा ड्रिंक करता रहता है एक दिन मैडम के सामने इन दोनों की फाइट हो गई टेरिस लॉरेन को ही कमिल को मारने का दोशी मानती है लॉरेन जोर से चिला कर टेरिस से गहता है हम दोनों ने मिलकर उसे मारा यह सब बात मैडम ने सुनी और वो बहुत जादा रिस्टव हो गई थी वो सब सुनने के बाद बहुत रोती है एक दिन चुज़डे वर म कमिल को मार डाला पर वो बहुत ही इजॉस्टेट हो चुकी थी उसके फ्रेंड्स को भी यह बात समझ में आई एक दिन मैडम शॉप में थी तो उसे पैन और इंग दिखी वो इसे लिखने की कोशिश करती है पर उसकी इंग नीचे गिर गई थोड़ी दर में जब टेरिस मै वाती डिस्टब थी तो बार में जाकर ड्रिंग भी करने लग जाती है वो लॉरेन के साथ आज कल इंटिमेट नहीं होना चाहती है अगले दिन जाकर लॉरेन ने पॉईजन बाय कर गर लाया वो मैडम और टेरिसा इन दोनों को मार डालने वाला था लास्स सीन में हमने लग गए टेरिस और लों र्रिंग जब देखा तो मैडम को मारने के लिए उसे नदी के पास लेकर आए यह प्रिटेंड करने वाले थे कि नदी के पास ये पिकनिक के लिए और मैडम की डेथ हो गए इनकी बास की वाइन में लॉरेन ने पॉईजन मिला दिया तेरेस के हाथ में भी चाको था इन दोनों ने एक दूसरे का प्लैन नोटिस किया ये डिसाइड करते है कि मिलकर सुसाइड कर लेंगे पॉईजन से डेथ होना ये जरा एजी है दोनों ने मिलकर सुसाइड कर ली मैडम को ढूंटे होए उसके फ्रेंड्स आके उन्होंने उसे बचा लिया इसी तरीके से इस मूवी की एक ट्रैजिक इंडिंग हो जाती है टेरेस और लॉरेन ने एक साथ रहने के लिए कमिर की जान ले ली मर्डर की गिल्ड की खुछ सहर नहीं कर पाए इनका जीना हराम हो गया था किसे को मार कर या अच्छी लाइब जी नहीं सकते यही आज का वीडियो में कतम करें